Hello friends, तो Digital electronics के इस चैप्टर में हम हम समझेंगे I2C यानी कि इंटर इंटीग्रेटेड सर्किट किस तरह से काम करती है और इससे हमारे मोबाइल को क्या हेल्प मिलती है। तो वो देखने से पहले हम पहले समझ लेते हैं कि उसके अंदर किन किन चीज़ों का यूज़ किया जाता है। सबसे पहले हम देख लेते हैं आरटीसी यानी कि रियल टाइम क्लॉक। तो हमने ऑसिलेटर का जब सब्जेक्ट पढ़ा था तो उसके अंदर मैंने बताया था कि आरटीसी एक क्रिस्टल होता है और जिसकी वजह से मोबाइल की दो आईसियाँ होती है वो एक दूसरे से कम्युनिकेट करती है। तो वो कम्युनिकेट करने के लिए उसको किस किस चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी और कैसे वो क्या करेगी उसके बारे में हम थोड़ा समझ लेते हैं। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि क्रिस्टल जो होता है वो एक पावर आईसी के अंदर लगा होता है या पावर आईसी के आजू बाजू में लगा रहता है, खास करके मोबाइल की सर्किटों में। और उसको पावर आईसी से यानी कि पीएमआईसी से एक उसको वोल्टेज मिलता है, जिसके बदले में वो इस तरह का एक सिग्नल जनरेट करती है जिसे हम क्लॉक signel भी कहते हैं। और हमारे मोबाइल के आजकल की जो सर्किटें आ रही हैं उसके अंदर जनरली क्या होता है कि एक आईसी दूसरी आईसी से कम्युनिकेशन करने के लिए क्लॉक और डेटा लाइन का यूज़ करती है, यानी कि डेटा लेना और देना उसी तरह का काम एक होता है दोनों आईसीओ के बीच में, जो आजकल के सर्किटों में आपको सबसे ज़्यादा मिलते हैं। और जितने भी अभी जो आईसीआर आ रही है, जितने भी अभी के नए जो बोर्ड की डिज़ाइनें बन रही है उसमें ज़्यादातर आईसीआर डेटा क्लॉक लाइन से जुड़ी हुई होती है। और अब जो नई टेक्नोलॉजी आ रही है उसमें तो आपकी बैटरी के साथ भी डेटा और क्लॉक जुड़ा हुआ होता है। तो इस तरह से एक आरटीसी क्लॉक जो जनरेट करता है जिसके हिसाब से एक दूसरी आईसी के बीच में कम्युनिकेशन होता है। और जैसे मैंने आपको यहाँ बताया कि पीएमआईसी से वोल्टेज मिलता है क्रिस्टल को और क्रिस्टल एक पल्स जनरेट करता है जो दिया जाता है सीपीयू को, और सीपीयू इस पल्स के द्वारा एक दूसरी आईसीओ के साथ कम्युनिकेशन करता है। तो वो कम्युनिकेशन किस तरह से होता है उसको हम समझ लेते हैं। तो यहाँ पे एक मैंने बेसिक बताया है आपको कि I2C यानी कि I2C communication protocol किस तरह से काम करता है। इसका फुल नेम है इंटर इंटीग्रेटेड सर्किट, यानी कि कुछ लोग इसको I2C भी बोलते हैं लेकिन रियल I2C नाम है इसका। तो इस तरह से उसमें एक होता है मास्टर और एक होता है स्लेव। मास्टर का मतलब होता है कि जो मेन आईसी होती है कि जो जितनी भी आईसी या बोर्ड के अंदर लगी हुई है उसकी इंफॉर्मेशन को पढ़ता है और उन्हें कमांड भी देता है। तो ये कमांड देने के लिए पहले की जो सर्किटें आती थी उसके अंदर सात लाइन का यूज़ होता था या दस लाइन का यूज़ होता था, इस तरह की सर्किट होती थी। यानी कि एक आईसी से दूसरी आईसी को कांटेक्ट करने के लिए, यानी डेटा को सेंड करने के लिए या रिसीव करने के लिए उसमें दस लाइनें लगती थी। जबकि इसका बेनिफिट ये है कि यहाँ पे सिर्फ दो वायर में काम हो रहा है, जिसको बोला जाता है एस डी ए और एस सी एल। एस डी ए का मतलब होता है सीरियल डेटा और एस सी एल का मतलब होता है सीरियल क्लॉक। तो यहाँ पे मैंने एरो दिखाया है जिसमें एस डी ए का मैंने दोनों तरफ एरो दिया हुआ है, यानी कि डेटा रिसीव भी करेगा, डेटा ट्रांसमिट भी करेगा, यानी कि डेटा का काम दोनों तरफ से होगा, यानी कि master to slave data read भी होगा, राइट भी होगा। और क्लॉक signel है वो सिर्फ मास्टर से क्लॉक की ओर जाता है, जो कम्युनिकेशन के लिए होता है। तो इस तरह से एक ये काम करता है। इसका एक बेनिफिट ये है, मैंने जैसे आपको बताया कि पुरानी सर्किट में जिसके लिए सात आठ वायर लगते थे वो सिर्फ दो वायर में काम हो रहा है। दूसरा इसका बेनिफिट क्या है कि यहाँ पे मल्टीपल एम एंड एस है। मल्टीपल एम एंड एस का मतलब होता है कि मल्टीपल मास्टर और मल्टीपल, मल्टीपल स्लेव इसके साथ ज्वाइंट हो सकते हैं। जैसे एक मास्टर के साथ साथ आप कई सारे स्लेव को लगा सकते हैं, यानी कि एक आईसी पांच आईसी दस आईसी को कम्युनिकेट कर सकती है। और बहुत सारे मास्टर के साथ बहुत सारे स्लेव आपको जोड़ना हो तो ये भी आप इसके अंदर जोड़ सकते हो, यानी कि ये इसके अंदर फैसिलिटी है। तो दो वायर में काम हो जा रहा है और साथ में आप मल्टीपल स्लेव लगा के आप उसका इंफॉर्मेशन पढ़ सकते हो। पहले के सर्किट में क्या होता था कि एक मास्टर के साथ जितने भी स्लेव है तो सारे के सारे की सबकी अलग अलग वायरिंग होती थी, उसकी वजह से जो सर्किट की डिज़ाइनें बनती थी वो बहुत कंजप्टेड हो जाती थी, और जिसके अंदर अगर एक लाइन भी मिस हो गई है तो ऐसी कंडीशन में आपका सर्किट काम करना बंद कर देता है या कोई पर्टिकुलर वर्किंग उसकी नहीं होती है। जैसे आजकल के मोबाइल में हम लोग देखते हैं कि डेटा और क्लॉक की लाइन की वजह से हमने कई बार ऐसा देखा है कि जैसे हमारा मोबाइल की सिर्फ टच खराब हो गई है तो टच की वजह से हम देखते हैं कि फ़ोन हमारा ऑन नहीं हो रहा है, लोगों पे अटक जा रहा है, और जब हम टच का बेल्ट है उसको हम रिमूव कर देते हैं और फिर फ़ोन ऑन करते हैं तो हो जाता है। कई बार कैमरे की वजह से ऐसा होता है, कई बार हमने देखा है चार्जिंग सॉकेट की वजह से ऐसा होता है। तो ये सब होने की वजह ये है कि जब उसकी सीरियल डेटा या सीरियल क्लॉक लाइन के अंदर कोई गड़बड़ होती है तो भी ऐसा होता है, क्योंकि ये जब हम मोबाइल को ऑन करते हैं तो हमारा मोबाइल का जो सीपीयू होता है, हमारा मोबाइल का जो सीपीयू है वो एक तरह का मास्टर है, और बाकी जितनी भी आईसी अंदर लगी हुई है, जैसे आप टच प्लेट पकड़ लो, डिस्प्ले पकड़ लो, या डिस्प्ले की आईसी ले लो, आप पावर आईसी ले लो, चार्जिंग आईसी ले लो, ईएमएमसी ले लो, या जितनी भी आईसी या जितने भी सेक्शन लगे हुए हैं वो सारे स्लेव है।
तो मास्टर स्लेव से कम्युनिकेट करता है, यानी जब आप फ़ोन को ऑन करते हो तो मास्टर जो है वो स्लेव के डेटा को रीड करता है, यानी कि सबसे पहले वो डेटा को रीड करके वो देख लेता है कि सारी कम्युनिकेशन ठीक से हो गई, बाद में वो फ़ोन को ऑन कराता है। अगर कहीं से भी उसको कोई भी एरर मिलती है या कहीं पे भी वो इंफॉर्मेशन रीड नहीं कर पाता है तो ऐसी कंडीशन में फ़ोन सिर्फ लोगों पे रहता है, वो पूरी तरह ऑन नहीं होता है, यानी कि वो एक जगह पे अटक जाता है, उसका पूरा software रन नहीं हो पाता है। तो उसकी वजह ये हो सकती है कि एस डी ए या एस सी एस सी एल जो लाइन होती है, यानी कि डेटा या क्लॉक की लाइन में शॉर्टिंग हो सकती है, या कोई आपने जो डिवाइस लगाई है, जैसे मैंने आपको बताया कि टच या कैमरा या कोई और सेक्शन जहाँ पे से मास्टर है वो रीड नहीं कर पा रहा है, तो वो software को पूरा ऑन नहीं होने देता है। तो इस तरह से मोबाइल के अंदर एक ये कम्युनिकेशन होता है। तो मैंने उसको बताया, आपको जैसे बताया कि ये दो वायर से काम हो रहा है, इसमें मल्टीपल मास्टर और मल्टीपल स्लेव आप लगा सकते हो। तीसरा इसका बेनिफिट क्या है, एक्नॉलेजमेंट बीट। एक्नॉलेजमेंट बीट क्या होता है कि जब मास्टर स्लेव के साथ कम्युनिकेट करता है तो उसे कोई भी डेटा सेंड करता है, तो पहले के मोबाइल में ये सुविधा नहीं थी कि वो डेटा पहुंचा या नहीं पहुंचा, या वो इन्फॉर्मेशन पहुंची या नहीं पहुंची, उसका कोई कंफर्मेशन नहीं होता था। लेकिन अभी जो ये I2C कम्युनिकेशन आया है तो उसके अंदर ये क्या होता है कि मास्टर जो भी फ्रेम भेजेगा, यानी कि जो भी डेटा सेंड करेगा, तो वो जब स्लेव को मिलेगा तो स्लेव उसके बदले में एक एक्नॉलेजमेंट बीट बीट भेजेगा, जिसकी वजह से मास्टर को पता चलेगा कि मैंने जो वहाँ पे जो डेटा ट्रांसफ़र किया है वो स्लेव को मिल गया है। और इस तरह से एक कम्युनिकेशन परफेक्ट होती है। यानी कि हम देखते हैं कि आजकल की सर्किट ज़्यादा से ज़्यादा एडवांस हो रही है। जैसे हम लोग देखते हैं कि आईफोन के अंदर जितनी भी रिपेयरिंग होती है ज़्यादातर उसके अंदर एक कोड से रिपेयरिंग होती है। जैसे कि उसका एरर कोड क्या है, तो एरर कोड कैसे जनरेट होता है, तो जैसे ही भी हम, जैसे सपोज मैंने आपको बताया कि मोबाइल को जब हम ऑन करते हैं तो कहाँ पे अटक रहा है, तो आईफोन का software बहुत लेटेस्ट है और उसकी टेक्नोलॉजी बहुत हाई लेवल की टेक्नोलॉजी है। तो जब हम उसको आईट्यून के साथ कनेक्ट करते हैं तो कनेक्ट करने के बाद जो हमें एरर देता है उससे एक डिसाइड होता है कि पर्टिकुलर एरिया में से जो उसको क्लॉक डेटा का जो कम्युनिकेशन होना चाहिए, यानी मास्टर और स्लेव के बीच में जो कम्युनिकेशन होना चाहिए वो कम्युनिकेशन पर्टिकुलर एरिया में से नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब कि ये इतने एरिया में ही यहाँ पे कहीं फॉल्ट है या इसी जगह पे कोई दिक्कत है जिसकी वजह से ये एरर दे रहा है। तो यानी हर कोड के लिए एक एरर होती है फिक्स कि ये एरर दे रहा है तो ये एरिया में प्रॉब्लम होगा, ये एरर दे रहा है तो ये एरिया में प्रॉब्लम होगा। तो इस तरह का एक software उसके अंदर है और उतनी फैसिलिटी उसके अंदर है। और मेरा मानना है कि अगले कुछ टाइम के अंदर जितने भी एंड्रॉयड फ़ोन है उसके अंदर भी ये टेक्नोलॉजी धीरे धीरे आ जाएगी और हमें कोड से पता चलेगा कि पर्टिकुलर कौन से एरिया में प्रॉब्लम है, जिसको हम software से कनेक्ट करके अगर उसका कोई एरर कोड दिखाता है तो उससे हम उसका प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं कि ये पर्टिकुलर कौन से एरिया में ये प्रॉब्लम है। तो ये टेक्नोलॉजी आने वाली टेक्नोलॉजी भी है, अभी फ़िलहाल यूज़ हो रही है, ऐसा नहीं है कि नहीं आई अभी तक, ये ऑलरेडी ये टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है, लेकिन अभी आगे जैसे हम जाएंगे वैसे इसका यूज़ आगे आगे बढ़ता जाएगा। तो एक आईसी दूसरी आईसी से कैसे कम्युनिकेशन करती है उसको हम देखते हैं I2C सर्किट के अंदर। तो यहाँ पे आ, मैंने आपको लिया है एक सीपीयू जिसको हम मास्टर कहेंगे, और उसके साथ हमने दो लाइन ली है, एक है एसडीए यानी कि सीरियल डेटा और एक एससीएल यानी कि सीरियल क्लॉक। उसी तरह से हम स्लेव लेंगे तो स्लेव के अंदर हमने मैंने यहाँ पे चार एग्जांपल लिए हैं, एक पीएमआईसी है, एक चार्जिंग आईसी है, एक कैमरा है और एक एलसीडी है। तो यहाँ पे ये सारे स्लेव है और सीपीयू जो है वो हमारा मास्टर है। अब इन दोनों के बीच में यानी कि मास्टर और स्लेव के बीच में कम्युनिकेशन किस तरह से होता है, तो ये कम्युनिकेशन छः स्टेप के अंदर होता है, यानी वन बाय वन एक एक स्टेप इसके अंदर होगा और इस तरह से ये एक दूसरे से कैसे काम करेंगे और कैसे कम्युनिकेट करेंगे तो उसको हमें समझना है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि यहाँ पे सीरियल डेटा जैसे मास्टर के अंदर है उसी तरह से जितने भी स्लेव है उसके साथ भी सीरियल डेटा और सीरियल क्लॉक ये दोनों लाइनें हमेशा होगी। दूसरी बात कि सीपीयू जो होता है उसके अंदर से जो डेटा और क्लॉक की लाइन होती है उसके साथ में दो रजिस्टर लगे होते हैं जिसे बोला जाता है पुल अप सर्किट। तो ये पुल अप सर्किट जो होती है वो क्या करती है कि आपका जो सीरियल डेटा और सीरियल क्लॉक का जो लाइन है उसको एक वोल्टेज की ज़रूरत पड़ती है जिसको रन कराने के लिए। तो यहाँ पे एक वोल्टेज दिया जाता है, जैसे एग्जांपल मैंने लिया है वीसीसी 1.8 वोल्टेज, यानी इसमें ज़्यादातर आपको जितनी भी सर्किट आप देखोगे मोबाइल में उसमें आपको डेटा और क्लॉक की लाइन में 1.8 वोल्टेज मिलेंगे। जो क्या काम करेंगे कि जो हमारी ये ये जनरली ये, ये लाइन के बारे में आपको बता देता हूँ कि जो 1.8 वोल्टेज होते हैं लेकिन इसमें एम्पियर लेवल बहुत ही कम होता है, यानी एम्पियर ना के बराबर होता है। और इसके अंदर जो रजिस्टर लगते हैं वो मैंने जितनी सर्किटें देखी है इसमें ज़्यादातर मैंने देखा है कि 4.7 के का रजिस्टर ही होता है, यानी कभी भी कोई सर्किट के अंदर अगर डेटा क्लॉक का कोई रजिस्टर मिस हो गया है तो आप 4.7 के का लगा दो आपका काम लगभग हो जाएगा। तो वो हम जैसे आगे आगे हमारे सेक्शन आएंगे तो उसके अंदर मैं आपको उसको डिटेल में आपको दिखाऊंगा कि वो किस तरह से सीरियल डेटा और क्लॉक के द्वारा, जैसे आपको मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ कि जब हम फ़ोन को ऑन करते हैं तो जैसे फ़ोन हमारा ऑन होता है तो उसकी पूरी प्रोसेस कैसे होती है कि जैसे हमने फ़ोन के अंदर बैटरी लगाई तो बैटरी में से एक वोल्टेज निकलता है जो आज के डेट की सर्किट होती है उसमें एक पहले से सबसे पहले होती है एक DC to DC IC होती है। तो DC to DC IC के अंदर वो स्टैंड बाय में वोल्टेज पहुंच जाता है। फिर जब पावर आईसी तक भी वो वोल्टेज पहुंच जाता है जो वी लाइन बन के पहुंचता है, और जब हम पावर प्रेस करते हैं यानी कि स्विच जब हम ऑन करते हैं तो पावर आईसी में से एक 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 वोल्टेज रिलीज होना शुरू होता है। और इसके दरमियान ये होता है कि जब हमारा पूरा फ़ोन ऑन होता है तो पावर आईसी के जितने भी वोल्टेज है वो सारे वोल्टेज निकल जाए, उसकी कंफर्मेशन सीपीयू लेता है कि अगर पावर आईसी का सब कंप्लीट वोल्टेज निकल गया तो सीपीयू को एक कंट्रोल मिल जाएगा कि हाँ पावर आईसी की तरफ से सब ओके है। तो इस तरह से सीपीयू पावर आईसी को रीड करता है, उसके जितने भी आउटपुट है उसको चेक करता है। अगर कोई आउटपुट पर्टिकुलर नहीं निकलता है तो वो फ़ोन को ऑन नहीं होने देगा, या अगर कोई इन्फॉर्मेशन रीड नहीं कर पाता है, आपका पावर आईसी ओके है लेकिन अगर एसडीए या क्लॉक की लाइन अगर आपकी मिस हो गई है तो पावर आईसी को रीड नहीं कर पाएगा, तो ऐसी कंडीशन में भी आपका फ़ोन ऑन होगा नहीं। उसी तरह से जैसे चार्जिंग आईसी है तो हम चार्जर लगाते हैं, चार्जर निकालते हैं, बैटरी कब फुल हो गई है, कब आ, हमें चार्जर निकाल लेना है, ये जितनी भी इंफॉर्मेशन है ये सीपीयू बार बार अपने चार्जिंग आईसी से वो कांटेक्ट करके वो लेता रहता है। तो ये हम सेक्शन के जब हम समझेंगे चार्जिंग का और ये सब, तब उसके अंदर मैं आपको इसका पूरा डिटेल में बताऊंगा कि किस तरह से ये एक दूसरे से इंफॉर्मेशन लेते हैं और कैसे ये कनेक्ट करते हैं। फिलहाल जैसे मैं बताता हूँ कि सीपीयू के अंदर से दो लाइन निकलती है, डेटा और क्लॉक की, जिसके साथ एक रजिस्टर दो लगाए होते हैं, वन पॉइंट एट वोल्टेज दिया होता है वीसीसी वोल्टेज, जिसको बोला जाता है pull up circuit. Mobile mobile के अंदर ऐसी सर्किट आपको दो तरह की देखने को मिलेगी, एक पुल अप सर्किट और एक पुल डाउन सर्किट, जो हमारे आगे वाले सेक्शनों में मैं आपको इसके बारे में डिटेल में बताऊंगा। तो ये पुल अप सर्किट क्या करती है कि ये जो वोल्टेज लेवल जीरो था, यहाँ पे डेटा और क्लॉक की लाइन में कोई वोल्टेज नहीं था, तो ये पुल अप लगा के उसको 1.8 वोल्टेज करती है, यानी ये वोल्टेज लेवल को अप करती है, इसके लिए इसको बोला जाता है पुल अप सर्किट। तो इस तरह की एक पुल अप सर्किट का यूज होता है जहाँ पे ये आपकी डेटा और जो क्लॉक की लाइन है उसको अंदर वोल्टेज दिया जाता है। अब आगे क्या होता है ये हम देखते हैं। तो स्टार्ट कैसे करेंगे, यानी कि अगर मास्टर को स्लेव से कम्युनिकेट करना है तो वो स्टार्टिंग क्या करेगी। तो सबसे पहले स्टार्टिंग के अंदर जब मास्टर को कोई इंफॉर्मेशन किसी भी आईसी से लेनी है, यानी कि स्लेव से लेनी है, तो सबसे पहले वो क्या करेगा कि वो अपना जो सीरियल डेटा का जो लाइन होता है, यानी कि एसडीए जो लाइन होती है, उसका जो वोल्टेज होता है उसको डाउन करती है, यानी कि वो लॉजिक लो करती है, यानी कि एक बिट डाउन करके वो सबको सेंड करता है। लेकिन किस आईसी से, यानी कि किस स्लेव से कम्युनिकेट करना है, तो उसके लिए उसको पर्टिकुलर उसका एक एड्रेस होता है। जैसे यहाँ पे ये चार आईसी है तो इसके लिए सेवन डिजिट का एक या टेन डिजिट का एक एड्रेस होता है। तो यहाँ पे मैं कुछ एड्रेस दे देता हूँ पहले कि जो मास्टर है हमारा वो कौन सी आईसी को, यानी कि कौन से स्लेव को वो कम्युनिकेट करना कम्युनिकेट करना चाहता है, तो उसके लिए उसको पर्टिकुलर एक एड्रेस की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे हम एक एड्रेस ले लेते हैं, जैसे पीएमआईसी को हमने एक एड्रेस दे दिया zero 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 one, तो एक ये, ये सेवन डिजिट का एक एड्रेस हो गया। उसी तरह से चार्जिंग आईसी को भी हमने एक दे दिया, एड्रेस दे दिया, कैमरा को भी दे दिया, एलसीडी को भी दे दिया, यानी कि पर्टिकुलर चारों के पास अपना अपना एड्रेस है। अब मास्टर को पता है कि मुझे किससे कम्युनिकेट करना है, लेकिन वो कम्युनिकेट कम्युनिकेशन करने से पहले वो क्या करेगा, एक बिट डाउन करके वो सबको भेजेगा। तो ये जो वो भेजेगा वो सबको मिलेगा। तो जैसे मैंने आपको बताया कि जो क्लॉक की लाइन होती है वो तो सब जगह लगी होती है, जैसे यहाँ पे क्लॉक मास्टर का आ रहा है वही क्लॉक की लाइन सब जगह पे लगी होती है, यानी सब आईसी के साथ क्लॉक की लाइन तो कंप्लीट चालू चालू ही होती है, वो कभी बंद नहीं होती है। यहाँ पे मैंने इसको जॉइंट इसके लिए नहीं किया है क्योंकि यहाँ पे फिर बहुत खिचड़ी जैसा हो जाता है, कुछ समझ में नहीं आता। तो ये क्लॉक की लाइन है जिसको आप देख सकते हो कि ये क्लॉक की लाइन है वो सब स्लेव के साथ कनेक्टेड ही है। तो सबसे पहले वो क्या करेगा कि डेटा लाइन को एक बिट लो करेगा, यानी कि लो, लॉजिक लो करके उसको देगा, यानी ये स्टार्ट कंडीशन हो गई। अब क्या करना है तो मास्टर को अगर कुछ रीड करना है या राइट करना है, जैसे सपोज हम मान लेते हैं कि उसको राइट करना है, तो क्या करेगा, तो वो एक एड्रेस W के साथ भेज रहा है। एक एक एग्जाम्पल लिया है मैंने, W पर प्लस उसने एक एड्रेस लिखा है, तो W का मतलब होता है राइट करना, और फिर ये एक एड्रेस है जो है zero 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 one one, तो ये एड्रेस जो है वो सबको जाएगा, यानी जितने भी स्लेव है वो सारे स्लेव को ये एड्रेस सेंड किया जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल ये स्लेव जाता है सबसे पहले पीएमआईसी के अंदर, तो पीएमआईसी को जब ये एड्रेस मिलता है तो वो अपने एड्रेस के साथ कंपेयर करता है कि ये कहीं मेरा एड्रेस तो नहीं है, कहीं मुझे तो मास्टर ने सिलेक्ट नहीं किया है राइट करने के लिए। तो वो जब मैच करेगा तो देखेगा कि उसके एड्रेस के साथ मैचिंग नहीं हो रहा है, तो वो कुछ नहीं करेगा, उसको छोड़ देगा ऐसे का ऐसे ही। फिर वही एड्रेस जाएगा चार्जिंग आईसी के पास, तो चार्जिंग आईसी भी अपना एड्रेस के साथ उसको कंपेयर करेगा, तो वो भी देखेगा कि यहाँ पे ये मेरे लिए नहीं है, तो वो कुछ नहीं करेगा, छोड़ देगा ऐसे का ऐसे ही। लेकिन वो कैमरा के लिए जाएगा तो कैमरा भी अपने के साथ उसका एड्रेस मैच करेगा कि मास्टर मुझे सिलेक्ट कर रहा है, तो वो देखेगा कि नहीं उसको भी सिलेक्ट नहीं कर रहा है। लेकिन यहाँ पे जैसे गया कि एलसीडी के ऊपर, तो ये एलसीडी के साथ उसका मैच हो गया, यानी पता चल गया कि भाई हाँ मुझे मेरे साथ मास्टर कम्युनिकेट करना चाहता है। तो वो क्या करेगा, एक बिट को लो करके वो वापस से मास्टर को भेज देगा, यानी कि एक एक्नॉलेजमेंट बिट भेजेगा जो मास्टर को मिलेगा। तो इस तरह से मास्टर को पता चल जाएगा कि मैं एलसीडी से कम्युनिकेट करना चाहता हूं और वो मेरा कम्युनिकेशन हो गया है। फिर वो डेटा राइट कराना शुरू करेगा। तो वो जैसे जैसे मास्टर उसको डेटा भेजेगा या रिसीव करेगा, तो हर बार जितनी भी बार वो डेटा भेजेगा या रिसीव करेगा उतना एक्नॉलेजमेंट भी उसको हर बार रिटर्न में मिलेगा। तो इस तरह से ये पूरा कम्युनिकेशन होता है। अगर दूसरे स्लेव से कम्युनिकेट करना है तो दूसरा एड्रेस भेजेगा, तीसरे को करना है तो तीसरा एड्रेस भेजेगा। हर बार ये एड्रेस भेजा जाएगा, हर स्लेव के साथ उसको मैच करता है खुद से, और जब ये मैचिंग हो जाता है तब एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं। ये सब बातें डिटेल में मैं आपको जब सेक्शन चलेंगे तो उसके अंदर मैं हर एक, एक वोल्टेज के साथ, एक कंट्रोल के साथ ये कैसे सिग्नल भेजते हैं और कैसे एक दूसरे को कम्युनिकेट करते हैं। जैसे हमारे मोबाइल के अंदर बहुत सारी एरर आती है, कभी बैटरी की एरर आती है, कभी टेम्परेचर की एरर आती है, तो ये सब एरर जो सीपीयू को पता चल जाता है और सीपीयू हमें डिस्प्ले पे एरर देती है, क्योंकि ये सब पड़ी होती है हमारे software के अंदर। जितनी भी एरर है वो कहाँ पे है, वो हमारे software के अंदर है कि वहाँ पे एक प्रोग्रामिंग करके रखा हुआ है कि इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम होता है तो ये एरर सेंड कर दो, इस तरह का कोई प्रॉब्लम होता है तो ये एरर। तो डिस्प्ले पे आपको अलग अलग एरर दिखती है, लेकिन ये एरर किस तरह से आती है और कैसे इसमें प्रॉब्लम होता है और उसको कैसे सोल्व करना है, तो ये एक पूरी प्रोसेस है। तो ये जैसे मैंने आपको बताया कि जैसे जैसे सीपीयू है यानी कि मास्टर जो है वो स्लेव से कम्युनिकेट करता है तो हर बार एक डेटा रीड करता है, राइट करता है, हर बार उसको एक्नॉलेजमेंट बीट, बीट मिलती है कि भाई हाँ मेरे को जो कम्युनिकेट कर रहे हो वो मुझे मिल रहा है या मैं डेटा सेंड कर रहा हूँ। तो इस तरह से एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं। और फिर जब कम्युनिकेशन खत्म हो जाता है यानी कि स्टॉप प्रोसेस कैसे होती है कि स्टॉप कंडीशन के अंदर मास्टर क्या करेगा कि जब पूरा डेटा उसको जितना सेंड करना है वो उसने एक आईसी के साथ कम्युनिकेट कर कम्युनिकेट कर लिया, फिर बाद में वो जो बीट उसने पहले में लो की थी वो उसको हाई कर देगा, यानी कि वहाँ पे 1.8 वोल्टेज फिर से आना शुरू हो जाएंगे, यानी कि लॉजिक हाई करके छोड़ देगा। तो स्लेव को भी पता चल जाएगा कि भाई हाँ जो मेरे से जितना भी इंफॉर्मेशन मास्टर को लेना था वो ले लिया, जो मुझे इन्फॉर्मेशन देना था वो भी दे दिया, अब यहाँ पे कम्युनिकेशन खत्म हुआ। फिर वो दूसरी आईसी के साथ शुरू होता है। तो इस तरह से ये जब हम फ़ोन ऑन करते हैं तो इसका पूरा प्रोसेस होता है। और सिर्फ फ़ोन ऑन ऑन होने तक नहीं, जब ऑन हो जाता है उसके बाद में भी एक दूसरी आईसी से एक दूसरे का कम्युनिकेशन होता है। और इस तरह से हमारा पूरे मोबाइल के अंदर एक लॉजिक लेवलों के द्वारा एक आईसी से दूसरी आईसी को कंट्रोल करवाया जाता है। तो आशा करता हूँ कि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं तो आप लाइक शेयर करिए और मेरी चैनल को SUBSCRIBE करिए। और अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन इसके बारे में और ज़्यादा चाहिए होता है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, मेरा नंबर अंदर मैंने छोड़ा हुआ है, तो आप मुझे कम्युनिकेट कर सकते हो। शुक्रिया, गुड नाइट।